नमस्कार बच्चों, आशा करती हूँ आप अपने घरों में सकुशल होंगे। आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक बसंत का पाठ दो लाख की चूड़ियाँ पढ़ेंगे। बच्चों, लाख एक पदार्थ होता है जिससे चूड़ियाँ तथा अन्य चीज़ें बनती हैं। वैसे तो चूड़ियाँ अन्य धातुओं से भी बनती हैं, लेकिन आज जो कहानी हम पढ़ेंगे वह लाख की चूड़ियों के विषय में है। बच्चों, इस कहानी के लेखक हैं कामता नाथ जी। इनका जन्म लखनऊ में 22 सितंबर सन 1934 को हुआ था और इनकी मृत्यु 7 दिसंबर सन 2012 में हुई। कामता नाथ जी ने इस पाठ के माध्यम से हमें यह सम, समझाने की कोशिश की है कि किस प्रकार से गांव-गांव में शहरीकरण हो गया है, नए-नए उद्योग खुल गए हैं। जो लोग हाथों से कार्य करते थे, आज मशीनी युग के कारण उनका कार्य बंद हो गया है और आज वे इस कारण अनेकों तकलीफें झेल रहे हैं। इसके साथ ही गांव और देहात में जो रिश्ते नाते थे उनकी गरिमा भी धीरे-धीरे समाप्त होती नजर आती है। तो आइए बच्चों, अब हम पढ़ते हैं पाठ लाख की चूड़ियाँ। इस पाठ के दो मुख्य पात्र हैं, लेखक तथा बदलू काका। सारे गांव में बदलू मुझे सबसे अच्छा आदमी लगता था क्योंकि वह मुझे सुंदर सुंदर लाख की गोलियां बनाकर देता था। मुझे अपने मामा के गांव जाने का सबसे बड़ा चाव यही था कि जब मैं वहां से लौटता था तो मेरे पास ढेर सारी गोलियां होती, रंग बिरंगी गोलियां जो किसी भी बच्चे का मन मोह ले। लेखक कहते हैं कि वे गर्मी की छुट्टियों में अपने मामा के गांव जाया करते थे। जब वे वहां जाते तो वहां उन्हें बदलू नाम का एक व्यक्ति बहुत अच्छा लगता था जो लाख की चूड़ियां बनाता था। और मामा के गांव जाने का सबसे बड़ी जो खुशी थी उन्हें यही थी कि वहां जाकर उन्हें लाख की सुंदर सुंदर रंग बिरंगी गोलियां मिलती थी जो किसी भी बच्चे को आकर्षित कर सकती थी, किसी भी बच्चे का मन मोह सकती थी। उसी प्रकार लेखक को भी वो बहुत अच्छी लगती थी।
वैसे तो मेरे मामा के गाँव का होने के कारण मुझे बदलू को बदलू मामा कहना चाहिए था, परंतु मैं उसे बदलू मामा न कहकर बदलू काका कहा करता था, जैसा कि गाँव के सभी बच्चे उसे कहा करते थे। बदलू का मकान कुछ ऊँचे पर बना था। लेखक कहते हैं कि वैसे तो बदलू उनके मामा के गाँव का था, जिस नाते उन्हें बदलू को मामा कहना चाहिए था, लेकिन गाँव के सभी बच्चे उन्हें काका कहते थे, इसलिए लेखक भी उन्हें काका ही कहकर बुलाया करते थे। बदलू का मकान कुछ ऊंचाई पे बना था, मतलब गाँव से थोड़ा ऊंचाई पर। मकान के सामने बड़ा सा सहन था, जिसमें एक पुराना सा नीम का वृक्ष लगा था। उसी के नीचे बैठकर बदलू अपना काम किया करता था। बगल में भट्टी दहकती रहती, जिसमें वह लाख पिघलाया करता था। बदलू का मकान कुछ ऊंचाई पे था और उसके पास में ही एक सहन अर्थात एक आँगन था, जिसमें एक पुराना बहुत ही बड़ा विशाल वृक्ष यानी कि पेड़ लगा था। उसी पेड़ के नीचे बैठकर बदलू चूड़ियाँ बनाने का काम करता था। उसी के पास में एक भट्टी जलती रहती थी, जिसमें वो लाख को पिघलाकर चूड़ियाँ बनाता था। वहीं सामने एक चौखट पड़ी रहती, जिस पर लाख के मुलायम होने पर वह उसे सलाख के साथ पतला करके चूड़ी का आकार देता। पास में चार छह विभिन्न आकार की बेलननुमा मुंगेरियाँ रखी रहती, जो आगे से कुछ पतली और पीछे से मोटी होती। वहीं पास में ही एक लकड़ी की चौखट यानी लकड़ी की चौखट यानी कि लकड़ी का एक चौकोर टुकड़ा पड़ा रहता, जिस पर वह लाख के मुलायम होने पर उसे धातु की छड़ के समान पतला करके चूड़ी का आकार देता था। और उसी के पास में कुछ बेलननुमा जो साइडों से पतली और बीच में मोटी होती हैं, उस आकार की कुछ गोल लकड़ियाँ भी रखी रहती थी, जो वो आगे से थोड़ी पतली और पीछे से मोटी होती थी, जिनसे वो अलग-अलग आकार की चूड़ियों को बनाता था।
लाख की चूड़ी का आकार देकर वह उन्हें मुंगूरी, मुंगेरियों पर चढ़ाकर गोल और चिकना बनाता और तब एक एक कर पूरे हाथ की चूड़ियाँ बना चुकने के पश्चात वह उन पर रंग करता। धीरे धीरे वो लाख को उन मुंगेरियों पर चढ़ाता और उन्हें सुंदर आकार और चिकना बनाता। इस तरह से वह पूरे हाथों की चूड़ियाँ बनाने के बाद उन्हें सुंदर रंगों में रंग देता था। बदलू यह कार्य सदा ही एक मचिए पर बैठकर किया करता था। मचिए अर्थात चौकोर खाट, जो बहुत ही पुरानी थी। बगल में ही उसका हुक्का रखा रहता, जिसे वह बीच बीच में पीता रहता। गाँव में मेरा दोपहर का समय अधिकतर बदलू के पास बीतता। वह मुझे लला कहा करता और मेरे पहुँचते ही मेरे लिए सुंदर एक मचिया मंगा देता। लेखक कहते हैं कि बदलू यह कार्य सदा ही एक मचिए अर्थात एक चौकोर खाट के ऊपर बैठकर किया करता था। वो खाट बहुत पुरानी हो गई थी। उसी के बगल में एक हुक्का रखा रहता। बदलू को हुक्का पीने का बहुत शौक था। काम करने के बीच बीच में वो हुक्का पीता रहता। लेखक कहते हैं कि गाँव में उनका ज़्यादातर समय दोपहर में बदलू के पास ही बीतता था। वह लेखक को लला कहकर बुलाते थे और लेखक के पहुँचते ही उनके लिए एक मचिया मंगा देते थे। लेखक कहते हैं, मैं घंटों बैठे बैठे उसे इस प्रकार चूड़ियाँ बनाते देखता रहता। लगभग रोज ही वह चार छह जोड़े चूड़ियाँ बनाता। पूरा जोड़ा बना लेने पर वह उसे बेलन पर चढ़ाकर कुछ क्षण चुपचाप देखता रहता। मानो वह बेलन न होकर किसी नव वधु की वधु की कला ही हो। बदलू को चूड़ियाँ बनाना बहुत अच्छा लगता था। लेखक उसके पास घंटों बैठकर उसे चूड़ियाँ बनाते हुए देखते। बदलू हर रोज लगभग चार से छह जोड़े चूड़ियाँ बनाता था। जब वह पूरा जोड़ा तैयार कर लेता तो उसके बाद चुपचाप उनको देखता और उसे ऐसा प्रतीत होता देखते हुए जैसे कि वह नई नई दुल्हन के हाथों में सुंदर चूड़ियाँ देख रहा हो।
बदलू मनिहार था, मनिहार चूड़ी बनाने वाला। चूड़ियाँ बनाना उसका पैतृक पेशा था और वास्तव में वे बहुत ही सुंदर चूड़ियाँ बनाता था। उसकी बनाई हुई चूड़ियों की खपत भी बहुत थी। बदलू जाति से मनिहार था, अर्थात चूड़ियाँ बनाने वाला, और यह उसके पिता के समय से चला आ रहा था, अर्थात ये उसका पैतृक पेशा था। और यकीन मानिए, वास्तव में वह बनाता भी बहुत सुंदर चूड़ियाँ था। उसकी बनाई हुई चूड़ियों की बिक्री बहुत ज़्यादा होती थी। लोग उन्हें बहुत पसंद करते थे। उस गाँव में तो सभी स्त्रियाँ उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ पहनती ही थी। आसपास के गाँव के लोग भी उससे चूड़ियाँ ले जाते थे, परंतु वह कभी भी चूड़ियों को पैसे से बेचता न था। उसका अभी तक वस्तु विनिमय का तरीका था और लोग अनाज के बदले उससे चूड़ियाँ ले जाते थे। लेखक कहते हैं कि उस गाँव में सभी स्त्रियाँ बदलू की ही बनाई हुई चूड़ियाँ पहनती थी और आसपास के गाँव के लोग भी उससे चूड़ियाँ ले जाते थे। परंतु बदलू का एक उसूल था, वो कभी भी चूड़ियों को पैसों में नहीं बेचता था। वह अभी भी वस्तु विनिमय अर्थात वस्तु के बदले वस्तु लेकर ही कार्य करता था। यह उसका अपना तरीका था और लोग उसे अनाज देकर उसके बदले उससे चूड़ियाँ ले जाते थे। बदलू स्वभाव से बहुत सीधा था। मैंने कभी भी उसे किसी से झगड़ते नहीं देखा। हाँ, शादी ब्याह के अवसरों पर वह अवश्य जिद पकड़ जाता था। जीवन भर चाहे कोई उससे मुफ्त चूड़ियाँ ले जाए, परंतु विवाह के अवसर पर वह सारी कसर निकाल देता था। आखिर सुहाग के जोड़े का महत्व ही और होता है। लेखक कहते हैं कि बदलू स्वभाव से बहुत ही सीधा तथा सरल था। वो कहते हैं उन्होंने कभी भी उसे किसी से झगड़ते नहीं देखा, लेकिन हाँ, लेखक कहते हैं कि जब भी शादी विवाह का अवसर होता तो वह जिद पकड़ जाता था। हमेशा चाहे वो कितनी भी मुफ्त चूड़ियाँ ले जाए, परंतु विवाह के समय शादी के अवसर पर वह इन सारी कसरों को निकाल लेता था और मन चाहा इनाम माँगता था। उसमें उसके घर, उसके बच्चों सभी को कपड़े भी मिलते थे और साथ ही पैसे भी मिलते थे। क्यों? आखिर सुहाग के जोड़े का महत्व ही कुछ और होता है। आशा करती हूँ बच्चों आप इस पाठ को यहाँ तक समझ गए होंगे। अब हम इसका अगला भाग अगले वीडियो में पढ़ेंगे।
धन्यवाद।